Welcome to my channel tarot consult. तो आज शुरू करते हैं पिक अ कार्ड रीडिंग। हमारे पास तीन पाइल्स हैं, वन टू थ्री। आपके पास तीन ऑप्शन हैं। वन है वाइट candle, टू है Saraswati और थ्री है एक कलश। आप कोई भी एक चूज कर सकते हैं। तो हम पाइल नंबर वन से स्टार्ट करेंगे। सो देखते हैं आज क्या रीडिंग निकलती है पाइल नंबर वन के लिए और पाइल नंबर टू के लिए। देखते हैं पाइल नंबर वन जिन्होंने भी वाइट candle चूज किया है उनके लिए क्या रीडिंग निकलती है। तो पाइल नंबर वन candle जिन्होंने भी चूज किया है ये प्योरिटी को डिफाइन करता है कि आप जो है दिल के बहुत सच्चे हैं, आपको सच बोलना बहुत अच्छा लगता है। तो आज हम इंडियन tarot card से tarot cards की रीडिंग करेंगे। देखते हैं आपका start of the week, end of the week और मिडल ऑफ द वीक कैसा रहेगा। तो आज हम जो deck ले रहे हैं इंडियन फोक टेल का ये वाला deck ले रहे हैं। तो देखते हैं आपके लिए थ्री कार्ड स्प्रेड में क्या निकलता है और आपके लिए क्या कार्ड्स हैं। तो पहला कार्ड ये है, दूसरा ये है और तीसरा ये गाइडेंस का कार्ड है। देखते हैं क्या आपके लिए कार्ड्स हैं। तो शुरू करते हैं। तो गाइडेंस का कार्ड जो आपके लिए निकला है वो बहुत ही शानदार निकला है। वो सिक्स ऑफ वॉन्ड्स का यानी कि विजय का, विक्ट्री का कार्ड निकला है। आपका मिडल ऑफ द वीक जो है वो रहेगा, कुछ आप पैशन को फॉलो करेंगे, जैसे कि ये Saraswati Basant Panchami का वीक है तो आपके मन में भी कुछ म्यूज़िक सीखना या म्यूज़िक कला के प्रति रुझान रहेगा, या तो आप म्यूज़िक सुनेंगे या म्यूज़िक सीखने की कोशिश करेंगे। तो ये शो करता है कि आपके जीवन में कुछ नयापन आने वाला है, आप कोई नए स्किल भी सीखने वाले हैं, तो ये शो करता है। आपका जो स्टार्ट ऑफ द वीक है, या आपको कह सकते हैं कि ये थोड़ा सा आप पास्ट मेमोरीज को लेकर ओवर थिंक करते हुए दिख रहे हैं। इसमें काफ़ी सारा आपके मन में कियोस और टर्मोइल भी है। आप सोच रहे हैं इन सब से मुझे कैसे छुटकारा मिला है, जो भी आपके पास्ट की घटनाएं हुई हैं, जो भी आपका लॉस हुआ है, चाहे फाइनेंशियली या इमोशनली, या आपके डियर एंड नियर वन आपको छोड़कर चले गए हैं, कुछ ऐसा दिख रहा है। तो जो स्टार्ट ऑफ द वीक है थोड़ा सा कियोस भरा है, पर इससे उभरने के लिए आपने बहुत से अच्छे तरीके ढूंढे हैं। आप म्यूज़िक का सहारा ले रहे हैं और कुछ म्यूज़िक नया सीख रहे हैं ताकि आप इस ग्रीफ से जल्दी से जल्दी बाहर आ पाएँ। तो ये बहुत अच्छा आपने निर्णय लिया है, बहुत अच्छा डिसीजन लिया है एट प्रेजेंट कुछ सीखने के लिए। जब आप सीखते हैं तो पुरानी यादों से जल्दी ही आपका छुटकारा और निवारण हो जाता है और आपका जो फ्यूचर है बहुत ही ब्राइट है। जब आप कोई स्किल सीख लेते हैं तो आपकी वैल्यू और इम्पोर्टेंस बढ़ जाती है, लोग आपको रिस्पेक्ट करते हैं, अलग ही दृष्टिकोण से देखते हैं, लोगों का आपकी तरफ देखने का नज़रिया बदल जाता है। आप एक यहाँ पर विक्टोरियस लीडर की तरह दिख रहे हैं, जिस स्किल की वजह से आपको कोई नया प्रोजेक्ट मिल रहा है, लोग आपकी वाह वाह कर रहे हैं, एक सेलिब्रेशन हो रहा है, आपको तारीफ़ करते नहीं थक रहे, वाह तुमने कोई डील कोई क्रैक कर ली है, जैसे ऐसा लग रहा है। तो सिक्स नंबर जो है एक छोटे से ट्रैवल को भी दर्शाता है, लग्जरी को डिस्क्राइब करता है। तो जैसे हमारे लग्जरी प्रोडक्ट्स में आते हैं, जैसे कॉस्मेटिक्स आ गए और अच्छे अच्छे पदार्थों में मिठाई, घी, ये सब चीज़ लग्जरी को डिनोट करता है। तो या तो आप इन सब चीज़ों को ख़रीद रहे हैं, घी, बादाम, किशमिश, और इससे कोई मिठाई या पकवान बनाकर अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज़ को भी डिस्ट्रीब्यूट करते हुए दिख रहे हैं। तो देखते हैं आज आपके लिए बाकी आ, क्या कार्ड्स निकले हैं, क्या ओरेकल डेक निकला है, क्या यूनिवर्सल के मैसेजेस हैं। तो देखते हैं आज। ये थे आपकी टैरो रीडिंग। अब अगली अगली रीडिंग की तरफ हम चलते हैं, देखते हैं आपके क्या ओरेकल कार्ड्स हैं और क्या कहना चाहते हैं। तो पहला ओरेकल कार्ड निकला है गणेश जी का। गणेश जी कहते हैं कि जीवन में चैलेंजेस तो आती रहेंगी और जाती रहेंगी, परंतु आपको जो है एक दृढ़ निश्चय लेके चलना है। डिसीजन जो है आपका करेक्ट होना चाहिए। आप अपने डिसीजन से कभी भी डावाडोल ना होइए। तो एक स्टेड फास्ट, एक योद्धा की तरह, एक वॉरियर की तरह आपको रहना है। और जो कुछ भी हो गया, रिजनमेंट यानी कि जो कुछ बीत गया उसके ऊपर ना तो पश्चाताप करिए, क्योंकि लाइफ में कोई इफ और बट नहीं होता, कोई यू टर्न नहीं होता। जिस जिसके भी प्रति आपके पास घृणा है, द्वेष है, उन सबको एक पेपर पर लिखकर उसको फ्लश आउट कर दीजिए, क्योंकि रिजेंटमेंट रखने से दिल जो है वो भारी होता है। सारी नेगेटिविटी को दिल से निकाल के सिचुएशंस में अपने ऑप्टिमिज्म और पॉजिटिविटी को लेके आने के लिए यूनिवर्स कह रहा है कि leave away all the resentments. आपके लिए जो नेक्स्ट ओरेकल कार्ड निकला है वो पार्वती का है। जिस तरह माँ अपने हर बच्चे को निस्वार्थ भाव से प्यार करती है, और जो ये लाइन देख रहे हैं वो करेज और स्ट्रेंथ, आपके जितनी भी करेज और स्ट्रेंथ है ये वर्नरेबल टाइम में ही पता चलती है कि आपके पास भी इतनी स्ट्रेंथ है। तो आपको ये दो क्वालिटीज़ आपके अंदर लाने की ज़रूरत है, एक तो करेज और एक कंपैशन। जैसे एक निस्वार्थ भाव से बच्चे को प्यार करना, तो सभी को आपको प्यार करने की ज़रूरत है। और थोड़ा सा आप मेडिटेशन भी करिए, इससे भी आपको दिल को बहुत ही ज़्यादा सुकून मिलेगा। अगला कार्ड है वाटर मैनिफेस्टेशन का, यानी कि पानी से भी आप अपने दिल से बातें कर सकते हैं, क्योंकि 70% हमारे शरीर का पानी होता है। तो आप वाटर मैनिफेस्टेशन के बारे में पढ़ सकते हैं, ग्लास ऑफ वाटर से किस तरह दिल के पेन और ग्रीफ को दूर करके इससे भी काफ़ी चीज़ों को आप मैनिफेस्ट कर सकते हैं। कुछ पानी के एरिया, जैसे अगर आपका घर समुद्र के पास है तो कुछ देर वहाँ जाकर बैठिए, तो वो भी आपको जीवन में बहुत ही ज़्यादा सोलेस मिलेगा। अगला ओरेकल कार्ड है प्रार्थना का। जब हम दिल से प्रार्थना करते हैं तो भगवान भी उस प्रार्थना को सुनते हैं। तो प्रार्थना जरूर करिए। Every day let your heart out to the universe. जब आप अपने दिल से आपके desires, deepest desire, deepest pain को शेयर करते हैं और मेडिटेशन में उसके आंसर्स आप भगवान से प्राप्त करते हैं, तो प्रेयर ज़रूर करिए। ये थी आपकी ओरेकल रीडिंग। तो अब हम देखते हैं कुछ यूनिवर्सल मैसेजेस, कुछ चार्म्स आपके लिए क्या हैं। तो ये है।
तो जो आपके लिए यूनिवर्सल मैसेजेस निकले हैं वो है, पहले तो है कैरेट्स। आपको अपने आँखों की रोशनी के लिए कुछ ध्यान रखने की ज़रूरत है। रेगुलरली आई सर्जन के पास विजिट करिए, कुछ बीटा कैरोटीन अपने डाइट में इंक्लूड करिए, क्योंकि विटामिन ए जो है उसकी कमी होने के कारण आइज़ पर बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। तो यूनिवर्स कहता है कि आपके लिए वो बहुत ही ज़्यादा प्राउड हैं। I am proud of myself. Hope को मत छोड़िए, यही एक ऐसी चीज़ है जो आपको जीवन में आगे तक लेके जाएगा। तो इसके लिए आपके लिए एंजलिक मैसेज है थ्री पॉइंट थ्री थ्री। ये नंबर आपके लिए आने वाले टाइम में या तो आपको दिखेगा या इस टाइम पर आप कोई ना कोई चीज़ जो है वो स्पिरिचुअल कर रहे होंगे। All of the great spiritual teachers of the past are guiding you at this time. There is ascended masters are helping you develop yourself and your gifts. तो आपको इस समय जो है कुछ अच्छे ड्रीम्स आने वाले हैं और आपको असेंडेड मास्टर जो हैं आपको गाइडेंस देने वाले हैं। ये वाला कार्ड शो करता है फिर से थ्री थ्री, यानी कि इस जो जो आपके लिए मैजिकल एंजल नंबर है वो थर्टी थ्री है या तीन बजकर तैंतीस मिनट हो सकता है। तो ये टाइम आप हमेशा याद रखिए, ये टाइम आने वाले वीक में आपके लिए कुछ मैजिकल क्रिएट करने वाला है। एंजल्स इस समय आपके लिए कुछ ब्लेसिंग्स लेने आने वाले हैं। There is a sacred time for growth and healing. ये आपका हीलिंग टाइम भी हो सकता है। तो नाइन ऑफ क्लब्स आया है, यानी कि प्रमोशन मिलने के <coughs> पूरे आसार हैं। तो ये कहते हैं कि आपने वो डील क्रैक कर ली और जो आपकी इच्छा थी सारी डिज़ायर्स जो हैं वो आपकी पूर्ण हो गई हैं। तो ये थे आपके यूनिवर्सल मैसेजेस। अब हम देखते हैं क्या है आपके चार्म्स और कुछ लेटर्स देखते हैं आपके लिए क्या निकले हैं। और आपके लिए चार्म्स फिर से रेड एप्पल निकला है, यानी कि आई साइट के ऊपर आया है, तो आपको कुछ रेड चीज़ें खाने की ज़रूरत है। मैंने जैसे कि कहा ये विजय का समय है, तो आपके लिए स्टार निकला है, प्रमोशन का स्टार है। आप म्यूज़िक को सुनने वाले हैं। देखिए कितने को इंसिडेंसेस है। आपकी डेफिनेटली एनर्जी चेंज होने वाली है। आप तीन बजकर तैंतीस मिनट का कुछ अलार्म या टाइम लगा रहे हैं। आपके हार्ट में भी बहुत ज़्यादा ग्रीफ था, वो अब कन्वर्ट हो रहा है। एंजल्स आपके साथ हैं, ब्लेसिंग्स दे रहे हैं। कोई ना कोई चीज़ ऐसी है जो डॉक्यूमेंट है जिसको आप ढूंढ रहे हैं, तो लेडी बग आया है, ट्रांसफॉर्मेशन होना निश्चित है। और कुछ हेल्दी ग्रीन सैलड्स या ग्रीन चीज़ों का आप सेवन कर रहे हैं, ऐसा लगता है कुछ गायों को भी आप हरा चारा खिला रहे हैं। आपको पेट से बहुत प्रेम है। प्यूरिटी का सिंबल निकला है, दो वाइट निकले हैं, यानी कि एंजल ब्लेसिंग्स तो ही है ही, और आप हमेशा सच्चाई का साथ देते हैं। और म्यूज़िक आप काफ़ी सुनते हैं या आपको पुराना म्यूज़िक सुनना बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो ये लेटर्स जो हैं आपका फर्स्ट नेम, इनिशियल नेम या फ्रेंड का नेम हो सकता है। कोई मैसेज इन लेटर्स से आपको मिलने वाला है। तो देखिए क्या लेटर आपके लिए निकल रहा है। तो मैं जहाँ तक बूम है, यानी कि आपके जीवन में बहुत ही बड़ा कुछ होने वाला है। आप शायद किसी क्यू में भी खड़े हो रहे हैं तो क्यू निकला है। और बॉय है, कोई बॉय आपको हेल्प करने वाला है, ये भी हो सकता है। आ, आप देखिए ये आपके फ्रेंड का नाम भी हो सकता है या आपका खुद का नाम और नाम के इनिशियल्स हो सकते हैं। इस व्यक्ति से, इन लेटर से आप स्टार्ट करने वाले व्यक्ति से मिलने वाले हैं। छोटा सा ट्रैवल भी दिखता है क्योंकि मेरे पास एक हॉर्स भी आया है, तो छोटे से ट्रैवल पे भी आप जाने वाले हैं। तो आशा करती हूँ ग्रुप नंबर वन को ये चार्म्स, ये लेटर्स, ऑरेकल रीडिंग और टैरो रीडिंग पसंद आई होगी। उतना ही मुझे मज़ा आया इसको करने में जितना आपको आया है। तो अब हम अगले पाइल के ऊपर चलते हैं जिन्होंने भी सरस्वती माँ को चूज़ किया है। तो जिन्होंने भी सरस्वती को चूज़ किया है नंबर टू, देखते हैं उनके लिए क्या रीडिंग आई है और हम कुछ tarot cards निकालते हैं। तो आप देख रहे हैं ये ये शो करता है कि आप जो है बहुत ही एक स्पिरिचुअल व्यक्ति हैं और आप ये जानते हैं कि सच और झूठ क्या है, आप गुड और बैड को डिफ्रेंशिएट करना चाहते हैं। स्वान पक्षी की यही एक खास बात है कि कौन सच्चा है, कौन व्यक्ति अच्छा नहीं है, ये इसके बारे में आपको पहले से ही आभास हो जाता है और आप काफ़ी वाइज हैं, ये भी शो करता है। आप हमेशा एक लर्नर या स्टूडेंट बने रहना चाहते हैं, जीवन में बहुत कुछ नया नया सीखना चाहते हैं। तो आज आपके लिए जो कार्ड्स निकले हैं वन टू थ्री, वो देखते हैं कि क्या आपके कार्ड्स हैं। जो थर्ड गाइडेंस का कार्ड जो निकला है वो है थ्री ऑफ कप्स। तो आपका पास्ट ये बताता है कि आप प्यार में या रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा सोच रहे थे, ओवर थिंकर थे रिलेशनशिप के को लेकर। काफ़ी सारा आपने निर्णय लिया, काफ़ी सारा अपना टाइम वेस्ट किया इस रिलेशनशिप में, इन्वेस्टमेंट जितनी भी आपने की। आज आपको लगता है कि आ, कुछ डिसीजंस तो ठीक थे और कुछ जो थे वो गलत थे और आपने जो जितना भी अपना सरेंडरेंस और हंड्रेड परसेंट इस रिलेशनशिप को दिया वो आपने अपना पार्ट बखूबी निभाया। प्रेजेंट में ये दिखता है कि एट ऑफ वॉन्ड्स, मेहनत तो आप बहुत कर रहे हैं परंतु कहीं ना कहीं उसका फल आपको वो नहीं मिल रहा जो आप एक्सपेक्ट कर रहे थे। तो ये शो करता है कि आप जो है थोड़ा सा लैक मेंटालिटी से काम करते हैं, कुछ आपके अंदर कुछ ना कुछ तो ऐसा है जो नकारात्मक है। आपके बचपन के कुछ ड्रीम्स एंड डिज़ायर्स जो हैं वो अभी कंप्लीट नहीं हुए, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा भी आपका वो जो है खालीपन आपको लगता है कि काश मैं ऐसा कर पाता या वैसा कर पाता। तो जब आप ऐसा और वैसा करते हैं तो ये जो एट ऑफ वॉन्ड शो करता है तो आपको हमेशा एक सेल्फ डाउट की प्रक्रिया में डाल देता है, जिसके कारण जितना आप सोचते हैं उतना आपको रिजल्ट नहीं मिलता। अगर आप इन थॉट्स को बदल कर ये कहें कि मैं बहुत ही ज़्यादा अपने आप को डिजर्विंग समझता हूँ। I am more than enough, I am a good person, I deserve to be getting this. अगर आप इस माइंडसेट से काम करें तो आपके जीवन में जल्दी ही बदलाव आएगा और आपको ऐसे फ्रेंड्स और uh, ऐसे मेंटर्स अभी मिलने वाले हैं आगे आने वाले टाइम में जो आपके हर काम में आपकी हेल्प करने वाले हैं, मदद करने वाले हैं। जहाँ तक आप जिन लोगों से जेलसी और हेटेड करते थे उन ग्रुप को छोड़कर ऐसे ग्रुप्स के साथ ज्वाइन करिए जो आपकी माइंडसेट को समझे, जो आपकी विजडम को समझे, जो आपकी नॉलेज को समझे। तो आपको अपनी कंपनी को चेंज करने की ज़रूरत है और अच्छी कंपनी में रहिए तो जल्दी ही चेंज होगा। तो ये थे आपकी टैरो रीडिंग और अब देखते हैं आपके कुछ ओरेकल कार्ड्स और यूनिवर्सल मैसेजेस क्या निकलते हैं, क्या आपके लिए कार्ड्स निकलते हैं। तो गणेश जी का आपका पहला मैसेज है रिफ्लेक्शन, यानी कि आपको मैंने जैसे कि कहा लिखने की ज़रूरत है कि क्या मेरे जीवन में घटा है और क्या मुझे करने की ज़रूरत है। जब आप शीशे में देखते हैं एक प्रतिबिंब दिखता है, एक परछाई दिखती है, तो वो परछाई में कितने सारे अवगुण हैं, कितने सारे गुण हैं, ये आपको लिस्ट बनाने की ज़रूरत है। गणेश जी कह रहे हैं जब आप इन चीज़ों से तुलना करेंगे तभी आप जान पाएंगे कि आपके जीवन में परिवर्तन कैसे आएगा। लाइक्स और डिसलाइक्स की अलग से लिस्ट बनाइए कि आपको क्या चीज़ें अच्छी लगती हैं और क्या चीज़ें अच्छी नहीं लगती, वो कौन सी चीज़ें करने से आप बहुत हैप्पी होते हैं। जब आप इस हैप्पीनेस की लिस्ट बनाएंगे तभी आप अपने आप को ट्रू ट्रूली फाइंड कर पाएंगे। तो खुद को जानने के लिए कुछ ना कुछ तो आपको लिखना पड़ेगा। तो जो कॉन्सेप्ट निकला है who am I, I am a soul. जब आप इस लेवल से काम करने लग जाएंगे तो चीज़ें बहुत ही जल्दी क्लियर होंगे। जब तक आप अपने नाम से, अपने ईगो से ह्यूमन बीइंग होने का दावा करते रहेंगे तो चीज़ें जो हैं बिल्कुल आपके फेवर में नहीं होंगी। तो आपको ये जानने की ज़रूरत है कि आप उस परमात्मा के एक अंश हो, आप एक आत्मा हो। आत्मा स्वरूप जब आप समझ लेते हो कि आप एक लाइट हो, एक यहाँ पर एक स्पेशल पर्पस के लिए आए हो, एक निमित्त मात्र हो धरती पर भेजे हुए, तो आपको ये जानने की ज़रूरत है कि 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 आपके पास वो सभी चीज़ें हैं और आपके पास इतना पोटेंशियल है हर काम करने के लिए, हर सिचुएशन करने के लिए, और डिवाइन गाइडेंस आपके हर पल आपके पास ही है। तो ये चीज़ें आपको सोचने की ज़रूरत है। तो जिन्होंने भी पाइल नंबर टू को चूज़ किया है, सरस्वती माँ को चूज़ किया है, उसको इन कॉन्सेप्ट को पढ़ने के लिए कुछ बुक्स आती हैं, जैसे रमन महर्षि की बुक है who am आई। इस कॉन्सेप्ट को जब आप पढ़ते हैं तो आप जानते हैं कि आप यहाँ पर एक स्पिरिचुअल पर्सन है, एक आध्यात्मिक जीव हैं और यहाँ पर मनुष्य जन्म को भोगने के लिए आए हैं। तो जब आपका ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है तो आपके जीवन में बहुत ही ज़्यादा बदलाव आता है। तो मून जैसे ही चेंज होता है, देखिए ये कि मून को भी, जो चांद है उसको भी श्री गणेश जी ने श्राप देने के कारण वो कभी पूर्ण होते हैं, कभी अर्ध हो जाते हैं। और इससे जो है पृथ्वी में पानी का जो वेग है ऊपर नीचे होता है। अब पृथ्वी का पानी ऊपर नीचे होने से आपके जीवन में, आपके शरीर में भी पानी का वेग जो है बदल जाता है, जिनके कारण बीमारियाँ आती रहती हैं। तो आपको अपने इमोशंस को अपने वश में रखने की ज़रूरत है, उनके भावनाओं में बहने की ज़रूरत नहीं है। तो प्यूरिफिकेशन ऑफ the blood ये कह रहा है, कहीं ना कहीं रक्त का दोष है, तो इस दोष को आपको अच्छे खाने से, अच्छे नरिशमेंट से, नॉन वेज को छोड़कर कुछ वेजिटेरियन चीज़ों को अपनाने से आपकी मेंटल इलनेस और एंग्जाइटी भी दूर होगी। और आपके जितने भी मेंटल इलनेसेस हैं, साइकोसोमैटिक डिजीज़ हैं, उन सब का निवारण जल्दी ही होने वाला है। जैसे जैसे आप ग्रीन चीज़ों को अपनाते हैं, नेचर में रहते हैं, कुछ स्पिरिचुअल रिट्रीट पे जाते हैं, कुछ आध्यात्मिक शिविरों को जाते हैं, तो आपके जीवन में बदलाव आने वाला। अगला यूनिवर्सल मैसेज है ये। अगला यूनिवर्सल मैसेज है कि अग्नि, फायर किस तत्व को डिनोट करता है? आपके अंदर जो पैशन है, आपके अंदर जो विद्या है, आपके अंदर जो स्किल है, उस स्किल को बढ़ाने के लिए। देखिए अर्जुन ने इस स्किल की प्रैक्टिस की, बो एंड एरो, और वो दुनिया का सबसे बड़ा आर्चर बना। तो हर व्यक्ति के अंदर एक ना एक ऐसी क्वालिटी है, उस क्वालिटी को आपको उभारने की ज़रूरत है। जब आप इस क्वालिटी को उभार कर उसमें, कहते हैं जो बॉक्सर था उसने एक ही किक को वन मिलियन टाइम्स मास्टर किया और वो उसी में माहिर हो गया। तो इसीलिए कहा जाता है कर अगर आप अपने स्किल की प्रैक्टिस रोज़ करें और उसी पर ही आप काम करते रहें तो एक दिन आपके इस पैशन को कोई नहीं रोक सकता। अगर आप गाना गाते हैं और बचपन से गाते रहें तो आज आप वर्ल्ड के बेस्ट सिंगर में से गिने जा सकते हैं। तो कोई भी स्किल है, उस स्किल को एनहांस करिए। जैसे ही वो स्किल एनहांस होगा, आपका वो जो पैशन है, ड्रीम है, जो डिज़ायर है, वो पूरा हो जाएगा। पुरानी चीज़ों के ऊपर गंभीरता से कभी मत सोचिए, जो बीत गया वो बीत गया, उस चीज़ों को छोड़ दीजिए, let go कर दीजिए और फ्यूचर को एम्ब्रेस करिए। तो आशा करती हूँ आपको ये ऑरेकल रीडिंग और ये टैरो रीडिंग पसंद आई होगी, ग्रुप नंबर टू, जिसने भी Saraswati को चूज़ किया। अब हम देखते हैं आपके लिए क्या यूनिवर्सल मैसेजेस हैं। तो यूनिवर्सल मैसेज है, एक चीज़ है जिसको आपको छोड़ने की ज़रूरत है, वो है ये एग प्लांट या ब्रिंजल। इस चीज़ को छोड़िए अगर आप मेंटली इल हैं या मेंटली सिक हैं या साइकोसोमेटिक प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं। तो कुछ ग्रीन खाने के लिए आपके लिए एडवाइस है, जिसमें कि काफ़ी सारा ए के सी है, इस तरह के पालक, मेथी, इन सब चीज़ों को अपने जीवन में या ग्रीन जूस को यूज़ करिए, जिससे कि आपके जीवन में बदलाव आएगा। तो यूनिवर्सल मैसेज क्या है कि आप सब कुछ अपने जीवन में क्रिएट कर सकते हैं जो आप चाहते हैं। तो आपका एंजल गाइडेंस नंबर है फाइव।
Abundance is a state of mind. When you feel rich spiritually, your physical life will reflect it. फिर से रिफ्लेक्शन का कार्ड आया है कि आपको क्या सोचने की ज़रूरत है। जब आप सोच बदलेंगे तो विचार बदलेंगे, विचार बदलेंगे तो व्यवहार बदलेगा, व्यवहार बदलेगा तो आसपास के लोग बदलेंगे, आसपास के लोग बदलेंगे तो आपके सर्कमस्टांसेस बदलेंगे, परिस्थितियाँ बदलेंगी। तो ये सब कुछ आप ही के हाथ में है कि आप क्या क्रिएट करना चाहते हैं। I am more at ease every day. आप हमेशा अपने आप को बहुत ही ईजी गोइंग और लविंग समझते हैं। तो जो नंबर वन निकला है वो कंप्लीटनेस का नंबर निकला है। सबको एक समान देखने की ज़रूरत है। You are one with that is knowing, doing, giving is for the world's all being in it. तो जैसे मैंने कहा कि आप सब एक आध्यात्मिक जीव हैं और यहाँ पर मनुष्य जीवन का एक्सपीरियंस लेने आए हैं। तो आपके लिए जो कार्ड निकला है वो किंग ऑफ स्पेड्स यानी लीडरशिप क्वालिटी का कार्ड निकला है। आने वाले टाइम में आप किसी को किसी मंच पर या किसी एक कम्युनिटी को एक लीडरशिप क्वालिटी की तरह लीड करते हुए दिखाई देंगे। आप कुछ अपने स्किल से उनको स्किल सेट सिखाते हुए नजर आ रहे हैं इसमें। तो आपका रियल उद्देश्य जो है किसी कम्युनिटी को लीड करना, वहाँ लीडरशिप क्वालिटीज़ देना, कुछ प्रवचन देना, कुछ एम्पावरमेंट करना, लोगों का उद्धार करना ही आपका रियल पर्पस या मकसद हो सकता है। तो आशा करती हूँ ग्रुप नंबर टू को ये रीडिंग पसंद आई होगी। तो अब हम देखते हैं आपके चार्म्स क्या हैं और क्या आपकी रीडिंग है, और देखते हैं आपके लिए क्या-क्या चार्म्स निकले हैं। तो आपके लिए जो चार्म्स निकले हैं वो ये हैं। तो आप जैसे कि देख सकते हैं, एक तो मिरर है, मिरर एक्सरसाइज करने की ज़रूरत है, मिरर में आपने आपको रिफ्लेक्ट करने की ज़रूरत है। कुछ आपको रिजेंटमेंट है तो फॉरगिवनेस की एक्सरसाइज जैसे होपोपोनोपोनो आप यूट्यूब में भी देख सकते हैं और उस एक्सरसाइज को कर सकते हैं। घड़ी निकला है कुछ पंक्चुअलिटी। आपका रिलेशन मून से बहुत है, आप बहुत ही ज़्यादा इमोशनल पर्सन है, तो जैसे जैसे दिन बदलते हैं आपका मूड स्विंग बहुत होता रहता है। आप समय को लेकर बहुत ही ज़्यादा चिंतित रहते हैं, या तो आपके लिए समय बहुत भागता रहता है या कभी-कभी तो ऐसा लगता है कि समय बीत ही नहीं रहा। आपको काफ़ी सारा काम करने की ज़रूरत है, एक एनर्जी हीलर के साथ काम करने की ज़रूरत है। आप कुछ प्राणिक हीलिंग या इस तरह की हीलिंग मोडालिटी से भी अपने आप को हीलिंग या हीलिंग सीख कर अपने आप को बदल सकते हैं। और आपके लिए निकला है फ्लावर, और फ्लावर्स के ऊपर आप इन फ्लावर्स को भगवान को भी अर्पित करके अपनी प्रार्थना से उनको खुश कर सकते हैं। तो ये लेटर्स कुछ निकले हैं, देखिए ये लेटर आपके नाम के लेटर्स हो सकते हैं या आपके फ्रेंड के लेटर हो सकते हैं, या कोई मैसेज या कोई चीज़ आपको बताने की कोशिश करी जा रही है इन लेटर्स के द्वारा। तो देखिए क्या निकलता है। फिर से एक मून और स्टार निकला है, यानी कि आपको या तो कोई प्रमोशन मिलने वाला है या जैसे जैसे टाइम पास हो रहा है आपका प्रमोशन नज़दीक आ रहा है। तो आपके लिए लेटर्स निकला है आपका कुछ एंथुजियाज्म या जील आपके लिए बन रहा है। तो जो मेरे को वर्ड निकल रहा है वो बिट है या बैट है, या तो आप कुछ बैट करने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ लीडरशिप क्वालिटीज़ करने की कोशिश कर रहे हैं। बिट बाय बिट अगर आप स्टेप बाय स्टेप भी चलेंगे तो जीवन में प्रगति होने की ज़रूरत है। कुछ चीज़ें आपको छोड़ने की ज़रूरत है, या आपका एक्स जो है आपके पास आकर आपको कोई मैसेज देने वाला है। तो ये कुछ लेटर्स निकले हैं, वो रैट भी हो सकता है, बैट हो सकता है। आ, बाकी आप देख लीजिए जो भी आपको रेजोनेट करता हो। तो ये थी रीडिंग ग्रुप नंबर टू वालों के लिए जिन्होंने Saraswati को चूज़ किया। Thank you very much. अब हम मूव करते हैं ग्रुप नंबर थ्री के लिए। ग्रुप नंबर थ्री जिसने भी कलश को चूज़ किया है, जिसने भी कलश को चूज़ किया है उनके लिए क्या रीडिंग निकलती है देखते हैं। ये है ग्रुप नंबर थ्री और इन्होंने जिन्होंने भी कलश को चूज़ किया है देखते हैं उनके लिए क्या tarot cards रीडिंग निकलती हैं। तो आज पिक अ कार्ड रीडिंग जो है वो Basant Panchami स्पेशल था। तो आज Basant Panchami के दिन हम नॉलेज को मानते हैं। कलश जो है वो आपके हाईएस्ट सेल्फ को डिनोट करता है, यानी कि आप अपनी अंतरात्मा से काफ़ी बातें करते हुए दिखते हैं इसमें, और आप काफ़ी सारा उत्साहित रहते हैं और काफ़ी सारा अध्यात्म में आप रुचि रखते हैं। तो आपके लिए जो गाइडेंस का कार्ड निकला है वो निकला है ड्रीम का। आपको अपने ड्रीम को परस्यू करने की ज़रूरत है और भगवान कह रहे हैं अपने सपने को संजो के रखिए और उसके ऊपर काम करने की ज़रूरत है। पास्ट में जितनी भी आप बीमारियों से जूझे हैं या अपने माता-पिता की सेवा की है उसका फल आपको ज़रूर मिलेगा। तो जो भी है हर एक के जीवन में कुछ ना कुछ उतार या चढ़ाव आता है, वो आपकी खुद की बीमारी हो सकती है या आपके माता-पिता या किसी संबंधी के साथ आपने कुछ टाइम हॉस्पिटल में बिताया है, वो पास्ट था और वो बीत चुका है। और अब जो आपका टाइम आया है वो है प्रेजेंट में आप कुछ लेकर किस चीज़ चीज़ को लेकर बहुत ही कंफ्यूज्ड हैं। आपके पास ऐसे चीज़ें हैं जो बहुत ही इम्पोर्टेंट मैटर है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर चांद उल्टा है तो आप खुद ही नहीं देख पा रहे कि मैं डिसाइड क्या करूँ। जब आप आंखों के पट्टी निकालेंगे तभी आप इन चीज़ों के बारे में सोच पाएंगे, इन चीज़ों के बारे में अवेयर होंगे। अगर आपको इन दोनों डिसीजंस में डिसीजन लेने के लिए टाइम ना मिले या आपको खुद ना डिसाइड कर पाए तो आपके लिए गाइडेंस है कि आप अपने किसी सीनियर मोस्ट या किसी फ्रेंड से सलाह लेकर भी डिसीजन कर सकते हैं। तो ये टू नंबर डिनोट करता है टेक हेल्प फ्रॉम एल्डर्स और गॉडली पर्सन। और ड्रीम्स जो हैं वो आपकी ज़रूर डिस्कस करिए अपने नियर एंड डियर वन से कि आप क्या ड्रीम करते हैं। ऐसा लगता है आपके जीवन में फाइनेंशियल अबंडेंस आता हुआ है, जैसे गज को देख रहे हैं और फूल को देख रहे हैं तो प्यार और वेल्थ दोनों ही आती हुई दिख रही हैं। आप इन दोनों ड्रीम्स पर काम करना चाहते हैं, कुछ पाना चाहते हैं जीवन में, कुछ मटेरियलिस्टिक बेनिफिट्स दिख रहे हैं आपके जीवन में आते हुए और इसी चीज़ के लिए आप काम करते हुए भी दिख रहे हैं। आपके ड्रीम्स एंड डिज़ायर्स जो हैं यही बता रही हैं। तो ये थी आपकी टैरो रीडिंग। आज आपको शायद ये रीडिंग पसंद आई होगी। अब देखते हैं हम आपके कुछ ओरेकल रीडिंग्स और क्या हैं आपके ओरेकल कार्ड्स और ओरेकल रीडिंग। फिर हम जब बढ़ते हैं अपने यूनिवर्स के मैसेजेस की तरफ। तो पहला कार्ड जो निकला है वो है गणेश जी का और गणेश जी कहते हैं कि बचपन के दिन जो हैं वो लौट आए हैं। आपको चाइल्ड लाइक एक्सप्रेशन रखने की ज़रूरत है। बचपन में क्या चीज़ें थीं जो आपको बहुत अच्छी लगती थी, चाहे वो लड्डू खाना हो, चाहे खेलना हो गेंद के साथ, कुछ ना कुछ ऐसा बॉल रिलेटेड। तो आप एक ऐसा बिजनेस भी स्टार्ट कर सकते हैं जो बचपन से रिलेटेड है, बचपन में कोई चीज़ है वो ऐसा कोई प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं तो ऐसा लगता है कि आपका जो प्रोडक्ट है वो चाइल्डहुड रिलेटेड या चाइल्ड रिलेटेड है और इसी चीज़ का आप बिजनेस करना चाहते हैं। तो ड्रीम्स और डिज़ायर्स में जो आपका आ रहा है, कुछ टॉयज़ हो सकते हैं या कुछ ऐसा प्रोडक्ट हो सकता है, कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स हो सकते हैं जो आप एक बच्चे के लिए सोच सकते हैं, एक चाइल्ड के लिए जितना हाइजीनिक होता है वो प्रोडक्ट, उसके बारे में भी आपका बिजनेस फ्लरिश कर सकता है। तो इस समय आपको क्या छोड़ने की ज़रूरत है? आपको वो छोड़ने की ज़रूरत है कि आप अपने आप को डिफेंड ना करें कि मैं ऐसा हूँ, मैं ऐसा हूँ। इस भाव को आप छोड़ दें, मेरा तेरा, और आगे वाला व्यक्ति क्या कहना चाहता है आप थोड़ा सा कुछ साइलेंस रखें, मौन रखें और आगे वाले व्यक्ति की बात को सुनने की और समझने की ये करें। जब आप डिफेंड करते हैं ये वीकनेस को डिनोट करता है और आपकी बातों का कोई मतलब नहीं रहता। जब दूसरे वाले व्यक्ति को आप समझने लगते हैं वो क्या कहना चाहता है, वो आपकी भलाई के लिए ही कुछ कहना चाहता है, उसकी बात को सुने और वो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा। अपने सेल्फ सेंटर्डनेस को छोड़े कि हाँ मेरा ही डिसीजन ठीक है, मैं ही प्रबल हूँ, मैं ही मुख्य हूँ, इस भाव को छोड़िए। कुछ सीखने के एटीट्यूड से जब आप अपने आप की ईगो को छोड़कर कुछ झुक जाते हैं तभी जीवन में जो है असली बदलाव आता है। तो आपको इस समय अपने आप की वीकनेस पे काम करने की ज़रूरत है। जो अगला कार्ड निकला है वो ऐसा लग रहा है अमृत का, एलिक्सर का। आपके जीवन में कुछ तो ऐसा है जैसे आप एक समय ऐसा बिताते हैं जीवन का एक पल जिसमें आपको बहुत ही आनंद महसूस होता है। वो आपका प्रभु के साथ बिताया हुआ समय हो सकता है, प्रेयर हो सकता है, कुछ टाइम आप जो अपनी शांति के साथ, मेडिटेशन के साथ महसूस कर रहे हैं, उसमें आपको जो आनंद आ रहा है, ब्लिस आ रहा है, वो आप लोगों को बताना चाहते हैं, पर आप किसी न किसी वंश उस एलिक्सर को या उस सुकून वाले मोह क्षण को शेयर नहीं करना चाहते, अपने तक ही सीमित रखना चाहते हैं। तो ये समय जो है ये इमॉर्टैलिटी यानी कि सोल जो है कभी भी नहीं मरती, आत्मा कभी भी नहीं मरती, इस ज्ञान को उजागर करती है। और ये जो नॉलेज है अभी आपके पास आधी अधूरी है, इसलिए भगवान भी कहते हैं पूरी नॉलेज को हासिल करो। आपको बहुत सारे ग्रंथ ऐसे मिलेंगे, रामायण, महाभारत, जिसमें बहुत सारे छुपे हुए सीक्रेट हैं। तो आप एक बुक आती है अगोरा करके, वो भी आप पढ़ सकते हैं, जिसमें एस्टोटोरिक रामायण और एस्टोटोरिक महाभारत के बारे में लिखा गया है, जिसमें इन सब के ज्ञान के छुपे हुए ज्ञान को भी आप पढ़ सकते हैं। कहते हैं जब भी आप किताबें पढ़ते हैं तो आप एक प्रेजेंट मोमेंट में रहते हैं, तो आपको किताब पढ़ने की ज़रूरत है और कर्मों के बारे में जानने की ज़रूरत है। तो जब भी वाइट तारा माँ आती है तो ये कर्म कांड को डिनोट करती है, तो आपको कुछ थ्योरीज पढ़नी पड़ेंगी, what is karma, how to transcend karma. तो वाइट तारा जो है एनवायरनमेंट की देवी हैं और नेचर को प्रोटेक्ट करती हैं, नेचर का संरक्षण करती हैं। जब आप नेचर से जुड़ जाते हैं तो आप, आपको पता चल जाता है कि आपके कर्म की गति क्या है और आपको कौन से ऐसे कर्म करने हैं जिससे आपको फल अच्छा मिलेगा, कौन से कर्म ऐसे हैं जो आपके लिए अच्छा फल नहीं लेके आते, गुड आउटकम नहीं लेके आते। तो आपको आपके स्पिरिचुअल गिफ्ट्स जल्दी ही मिलने वाले हैं। जैसे अमृत मिला है तो वैसे आगे चलकर वो ज्ञान, वो ब्लेस, वो डिवाइन गिफ्ट, जैसे आप कोई एंजल से बातें कर रहे हो, आपकी टेलीपैथी खुल रही हो या आपका थर्ड आई खुल रहा हो, तो ये सब आपको मेडिटेशन में गिफ्ट्स मिलने वाले हैं। तो आपकी सोल जर्नी जो है बहुत ही ज़्यादा उन्नत है और आप इस पर प्रोग्रेस पथ पर निकले हैं। तो आपका जो हायर सेल्फ है आपसे बहुत ही ज़्यादा खुश है और बहुत सारे आपको एस्ट्रल एक्सपीरियंसेस भी हो रहे हैं, out of the body experiences हो रहे हैं। आध्यात्मिक उन्नति में, आध्यात्मिक के क्षेत्र में आप कुछ आगे ही बढ़ गए हैं। और इन विचारों को अगर आप साझा करना चाहते हैं तो हिंदी में एक चैनल है पीएमसी, जिसमें हम फ्री मेडिटेशन सिखाते हैं। कुछ लोगों को रिट्रीट्स पर लेके जाने वाले हैं। वन टू थ्री फोर मार्च में हम हरिद्वार रिट्रीट पर जाते हैं। जो भी इंटरेस्टेड हैं मुझे ज़रूर मैसेज करें इनबॉक्स में कि यस I am interested, तो मैं आपके साथ लिंक भी शेयर कर दूंगी। जिसको भी हरिद्वार जाने का इंटरेस्ट है तो हम पीएमसी यानी कि पिरामिड मेडिटेशन चैनल जो है हिंदी में यूट्यूब चैनल है उससे जुड़े हैं और उन्हीं के साथ हम रिट्रीट्स पर भी जा रहे हैं। तो पत्री जी का एक विजन था कि लोगों को मेडिटेशन सिखाया जाए और वो अपनी आध्यात्मिक उन्नति के लिए अपने जीवन पर प्रग्रसर रहें। तो इसी उद्देश्य को लेते हुए हम सभी लोग जो हैं पीएमसी चैनल से जुड़े हैं और पिरामिड और मेडिटेशन, शाकाहार जगत, इन्हीं सब का प्रचार करते हुए जीवन में लोगों को भी अध्यात्म के रास्ते पर, उन्नति के रास्ते पर अग्रसर कर रहे हैं। तो ये थे आपके कुछ टैरो रीडिंग और ओरेकल रीडिंग। आशा करती हूँ आपको ये रीडिंग पसंद आई होगी। अब देखते हैं कुछ आपके यूनिवर्सल मैसेजेस और क्या कार्ड्स निकले हैं। तो यूनिवर्स आपके लिए निकाल रहा है my life is a miracle and I belong here.
और दूसरा है आपके लिए एंजलिक मैसेज है 63 यानी कि आपको थोड़ा सा सावधान रहने की ज़रूरत है। Releasing situations that are draining will take room for miracles and expansion. Take time to release the old. पुरानी चीज़ों को छोड़ने के लिए मिल रहा है बार बार मैसेज। पुरानी चीज़ों को पकड़ कर बैठिए। लाइफ में इफ्स एंड बट्स नहीं होते, कोई यू टर्न नहीं होता। जितनी भी जीवन में रिसोर्सेज मिले हैं उसको अप्रिशिएट करिए और आध्यात्मिक रास्ते पर चल पड़िए। तो डिवाइन ऑफरिंग वन फोर फोर यानी कि फोर्टीन फोर्टीन दो बजकर चौदह मिनट ये टाइम हो सकता है या ये नंबर आप किसी गाड़ी के पीछे भी देख सकते हैं। ये नंबर शो करता है कि strong support at this time helping you reconnect with your talents you have forgotten और aspects of your being that have been in the past. तो आपके लिए um, कुछ ऐसा था जो पास में बहुत डिस्करेजिंग था, अब आप वो टैलेंट्स और उन चीज़ों के बारे में जानने लग गए हो। आपको इसी से आपके जो हैं थॉट्स जो हैं, जब आपके क्लटर्ड हो जाता है माइंड, आपका काफ़ी सारा पेट दर्द हो जाता है। तो जो फ्रूट आया है पोमोग्रेनेट, ये फ्रूट आपके पेट के लिए बहुत ही अच्छा माना गया है। अगर आप बहुत ही ज़्यादा डायरिया या इस तरह की परेशानी से पीड़ित हैं तो आपको अनार का जूस पीने की ज़रूरत है। आपके थॉट्स पॉजिटिव रहेंगे तो आपका पेट भी कूल एंड शांत रहेगा। और समर्स आने वाले हैं तो आप वाटरमेलन, वाटर रिलेटेड फ्रूट्स का भी सेवन करें। कुकुम्बर हो सकता है, वाटरमेलन हो सकता है। पानी की कमी के कारण भी शरीर में काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स या हीट काफ़ी जनरेट होती है। तो आपके लिए आया है एट ऑफ स्पेड्स, यानी कि हार्ड वर्क का और परिश्रम का और धैर्य का। तो ये कार्ड डिनोट करता है इस समय आपको धैर्य रखने की ज़रूरत है, पेशेंस रखने की ज़रूरत है। हार्ड वर्क करिए, उसका मेहनत का फल जरूर मिलेगा। और जैसे कि आपको पता है ये एट नंबर जो है सैटर्न को भी रिप्रेजेंट करता है, तो आप सैटर्न को एनहांस करने के लिए थोड़ा सा सरसों का तेल का सेवन अपने रोटी में भी डालकर उसको एनहांस कर सकते हैं सैटर्न प्लैनेट को। शनि के दिन शनिवार को मैं टेंपल विजिट करके भी तेल का शनि देव पर तेल चढ़ाया जा सकता है। ये सब उपाय करेंगे तो सैटर्न जो है बहुत जल्दी खुश हो जाते हैं। और आप अगर सत्य मार्ग पर चलेंगे तो आपके निश्चित ही है कि आपको अच्छा फल और आपके कर्मों का अच्छा फल न्याय के देवता देने वाले हैं। तो अच्छे कर्म करिए और हर चीज़ का धन्यवाद दीजिए, आभार दीजिए, एक्सेप्ट करिए सिचुएशन को। तो ये थी रीडिंग आज ग्रुप नंबर थ्री के लिए। तो आशा करती हूँ happy Basant Panchami to you all. Saraswati की देवी की तरफ से सभी को Basant Panchami की शुभकामनाएं। और यहीं पर ये रीडिंग ख़त्म करते हैं। अगली रीडिंग के साथ फिर एक बार मिलते हैं। अगली वीक में कि देखते हैं आपका पिक कार्ड रीडिंग कैसा रहेगा। तो wish you health, wealth, prosperity and happy Basant Panchami. कहा जाता है माँ Saraswati आपके जीवन में वो ज्ञान बरसाए जो कि आपकी आध्यात्मिक उन्नति के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और यदि आप कोई इंटरेस्टेड है मेरे साथ जुड़ने के लिए, चाहे वो हरिद्वार रिट्रीट है या मेडिटेशन सीखने के लिए, तो मोस्ट welcome. इसी तरह के वीडियोस को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। Thank you very much, thank you very much.